तो ये बात है आज से दो साल पहले 2022 की, जब मैंने स्टार्टिंग में वीडियो बनाना शुरू किया। पहले मैं सिर्फ वॉइस ओवर करता था, फिर मैंने खुद को वीडियो में रिकॉर्ड करना शुरू किया और मैंने अपनी वीडियो बनाने की जर्नी की शुरुआत करी थी इस फ़ोन से, Oppo A eighty three. Record, edit सब कुछ मैं इससे करता था। और तुम मानोगे नहीं, ये फ़ोन मेरे को इतना ज़्यादा पसंद है, लाइक मैंने इससे सौ से ज़्यादा वीडियोस बनाई होंगी और अभी भी मैं इसको एज ए माइक यूज़ कर रहा हूँ। बहुत प्यारा फ़ोन है, मेरे को ये बहुत अच्छा लगता है। लेकिन क्या हुआ, टाइम के साथ साथ परफॉर्मेंस में दिक्कतें आने लग गई, बैटरी में दिक्कतें आने लग गई। तो उसके बाद मेरे को मिला ये फ़ोन। ये मेरे पापा के पास था, अब ये मेरे पास है। तो ओप्पो ए एटी थ्री से मैंने जंप किया ओप्पो ए फिफ्टीन पे और दिखाता हूँ मैं, ये देखो, लुक एट this. हाँ, मैंने इसको तोड़ वोड़ दिया था और इससे इसमें जंप करने पे मेरे को इतनी दिक्कतें फेस हुई ना, जिसकी हद नहीं है। मतलब कहने में इसके अंदर तीन जी बी रैम है, लेकिन इसका रैम मैनेजमेंट इतना बेकार है ना कि तुम लगातार तीन ऐप्स इसके अंदर नहीं चला सकते। मतलब दो ऐप चलाओगे, तीसरी चलाओगे, पहली वाली रिलोड हो जाएगी। मुझे आज भी याद है, मैं यूट्यूब पे वीडियो देखता था, किसी का मैसेज आया, रिप्लाई किया, वापस यूट्यूब पे आया, यूट्यूब रिलोड, वीडियो वहाँ से चलेगा ही नहीं। मतलब इतना इतना घटिया इस फ़ोन का रैम मैनेजमेंट था। और कैसे जैसे मैंने इसको चलाया है चलाया है, लाइक ऑलमोस्ट एक साल तक भाई मैंने इस फ़ोन को घिसा है, परेशान होके कितना ज़्यादा टॉर्चर सहन किया है मैंने इस फ़ोन के साथ। सब कुछ बढ़िया, बैटरी लाइफ बढ़िया, परफॉर्मेंस ठीक ठाक, लेकिन भाई रैम ही नहीं है, एक दूसरी ऐप रिलोड हो जाती है। और तुम्हें पता है एडिटिंग करते टाइम हमें कितनी ज़्यादा रैम की नीड होती है। तो फाइनली एक दिन मैंने डिसाइड किया कि मैं करूँगा अपग्रेड, मुझे ये फ़ोन अब नहीं चलाना। और ये ऑलमोस्ट अनयूजेबल है, इसकी बैटरी लाइफ बस ये माइक की तरह यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ इसमें कर नहीं सकते। तो एक दिन डिसाइड किया मुझे चाहिए नया फ़ोन। अब नया फ़ोन लेने से पहले मुझे एक फ़ोन में क्या क्या चाहिए वो जान लो। पहले सबसे पहली चीज़ मुझे चाहिए था एक कॉम्पैक्ट फ़ोन, मतलब कुछ भी हो मेरे को 6.7 इंच, 6.8 इंच, वो बड़े बड़े टैबलेट वाले फ़ोन नहीं चाहिए भाई। वैसे मेरे बड़े हाथ है लेकिन स्टिल मेरे को वो फ़ोन नहीं चाहिए, मेरे को बहुत बल्कि लगते हैं। ऐसा फ़ोन जो कि एक हाथ में फिट आ जाए। तो 6.4 इंच, 6.5 इंच से ऊपर मेरे को जाना था नहीं। उसके बाद मेरे को चाहिए था हेडफोन जैक, जो कि मस्ट नीड है, क्योंकि मेरे को करनी थी एडिटिंग, मेरे को करनी थी गेमिंग, पबजी थोड़ा बहुत खेलता था, तो लेटेंसी मेरे को बिल्कुल भी नहीं चाहिए। वायरलेस मैं ले नहीं सकता था, उनमें लेटेंसी आती है, तो मेरे को हेडफोन जैक मस्ट नीड थी, मस्ट चाहिए था, चाहिए था। उसके अलावा मेरे को चाहिए थी एमोलेड डिस्प्ले, क्योंकि इसमें भी एलसीडी है, इसमें भी एलसीडी है, ये देखो ये बैटरी भी बाहर आ चुकी है, इसमें भी एलसीडी है। और मैंने एलसीडी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर ली है। अब मैं थक गया था, मेरे को वो डीप डार्क ब्लैक <laughs> मेरे को वो डीप डार्क ब्लैक वो चाहिए थे भाई, एमोलेड में बड़े बहुत प्यारे लगते हैं। इसके अलावा मेरे को चाहिए थी फास्ट चार्जिंग, क्योंकि ये दस वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करता है और दो घंटे से पहले ये चार्ज नहीं होता था। मतलब मुझे आज भी याद है, मैं इसमें मोस्टली ऑल नाइट चार्जिंग ही यूज़ करता था। रात को चार्ज लगा के सो जाता था, सुबह हंड्रेड परसेंट मिलता था मेरे को। वैसे दो ढाई घंटे मैं वेट नहीं कर सकता भाई फ़ोन चार्ज होने का। तो थोड़ा सा compact phone, headphone jack, AMOLED display, fast charging, ये सारी चीज़ें मेरे को चाहिए थी पच्चीस से तीस हज़ार तक के बजट में। मैंने ढूंढा, रिसर्च करी और मेरे को ऑप्शन मिले दो फ़ोन के, रियलमी नाइन प्रो प्लस और OnePlus Nord C two. Online में कोई सा भी मंगवा सकता था, लेकिन ऑनलाइन मेरे को थोड़ा सा डर लगता था, जो कि आज भी लगता है। तो मैं ऑफलाइन मार्केट में गया, दो चार शॉप्स में ट्राई किया और रियलमी नाइन प्रो प्लस मुझे कहीं नहीं मिला। वो मिलता मैं वो ले लेता, पर मेरे को ऑफलाइन शॉप्स में मिला OnePlus Nord C E two, तो मैंने वो उठा लिया। एंड अभी की बात करें तो मैं ऑलमोस्ट एक साल से इस फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ और 90 टू 95 परसेंट मेरे को इसमें कोई इशू नहीं आ रहा। Like performance low, battery low, camera low, charging low, it's almost almost a perfect phone for me. Like एक साल तक मैंने बढ़िया घिसा है, यूज़ किया है। अभी भी ये वीडियो जो है वो इसी फ़ोन से रिकॉर्ड हो रहा है और बहुत सही एक्सपीरियंस मिल रहा है। अगर तुम्हारे पास भी नोट सी टू है या OnePlus का फ़ोन है तो कमेंट में बताना। और इस वीडियो में मैंने सिर्फ रीज़न एक्सप्लेन किया है कि मैंने OnePlus Nord C two ही क्यों लिया। उस टाइम पे पच्चीस से तीस हज़ार में मेरे को काफ़ी सही परफॉर्मेंस वाले फ़ोन मिल रहे थे और परफॉर्मेंस मेरे को चाहिए भी, लाइक आई क्यू वगैरह काफ़ी सही फ़ोन दे रहे थे उस टाइम पे। लेकिन दिक्कत ये थी उनमें से किसी फ़ोन में भी हेडफोन जैक नहीं था। लाइक I don't know आज की तारीख में भी ऐसा कौन सा फ़ोन होगा पच्चीस से तीस हज़ार की रेंज में जिन जिसमें परफॉर्मेंस अच्छी हो और तुम्हें हेडफोन जैक भी मिले। तो इसीलिए ये दो फ़ोन मेरी रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे थे और मुझे मिला OnePlus Nord C two. और इस पर मैं मल्टीपल वीडियोस बनाने वाला हूँ। मुझे क्या अच्छा लगा इसमें, क्या बुरा लगा, लाइक काफ़ी सारी तीन चार वीडियो तो मैं इस पर बना दूंगा। बाकी ये तो छोटा सा वीडियो है, अगर तुम OnePlus यूजर हो तो तुम्हारा क्या फीडबैक है मेरे को कमेंट में बताना। और नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि मुझे इस फ़ोन में क्या अच्छा लगा, लाइक किन चीज़ों की वजह से मैं पूरा सेटिस्फाइड हूँ। This is tech plus, taking technology too far.